हलो फ्रेंड्स, वेल्कम टु दे होम कुक, आज हम निमोना बनाएंगे, तो आएए देखते हैं कि निमोना बनाने के लिए हमें किन इंग्रीडियंट्स की ज़रुरत हैं, जीरा, बड़ाय लैची, काली मिर्च, दो कटे बड़े आलू, थोड़ा अध्रक, 10-15 लैसुन की कली, 4-5 हरिकटे मिर्च, 100 ग्राम कटा हुआ हरा धनिया, 10 किलो मटर, 3 हरिकटे प्याज, निक्से में हम अपने खड़ा मसाला डाल देंगे, कटा हुआ हरा मिर्च, लैसुन, अध्रक, हरा कटा प्याज, और कटा हुआ हरा धनिया, अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल कर अपने मसाले को पीस लेंगे, अब हम कढ़ाई में मस्टर्ड ओल डालेंगे, तेल गरम हो जाने पर थोड़ा सा हींग, एक चमश हल्दी पाउडर और हमारा पिसा हुआ मसाला डालेंगे, अब इस मसाले को हम अच्छी तरह से मिला लेंगे, जब तक हमारा मसारा भून रहा है, तब तक हम अपनी मटर पीस लेंगे, मटर में थोड़ा सा पानी डाल करके हम इसको पीस लेंगे, 10 से 15 मिनिट भूनने के बाद अब हमारा मसाला रेडी हो गया है, इस मसाले को हम अलिक बोल में निकाल लेंगे, अब कढ़ाई में थोड़ा सा ओईल डालेंगे, और ओईल करम होने के बाद हम इसमें पिसा हुआ मटर डालेंगे, साथ ही में थोड़ा सा पानी आड़ कर लेंगे, और मटर को अच्छे तरह से भूननेंगे, भूनते समय ही हम इसमें कटे हुए आलू डाल देंगे, और इसको 10 मिनिट तक भूननेंगे, 10 मिनिट भूनने के बाद अब हमारा मटर तैयार है, इसमें हम अपना पहले से भूना हुआ मसाला डालेंगे, और दोनों को साथ में अच्छी तरह से मिला लेंगे, अब इसमें हम अपने स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा खड़ा मटर भी डाल सकते हैं, 10 से 15 मिनिट और भूनने के बाद इसमें हम दो ग्लास पानी डाल देंगे, इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे और उबलने के लिए ढग देंगे, 10 मिनिट उबलने के बाद हमारे आलू अब पक चुके हैं और हमारा निमोना रेडी है, अब इसे हम अपनी सर्विंग डिश में निकाल लेंगे, निमोना को हम धन्या पत्ति से गार्निश कर लेंगे और एक चमच देसी गी डाल देंगे, अब हमारा निमोना सर्व करने के लिए रेडी है, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो, तो प्लीज इसे लाइक एंड शेयर करिए, और फॉर मोर एक्साइटिंग दिशिस, प्लीज हमारे चानल को सब्सक्राइब करिए, थैंक यू,